Hello students, मैं सेरामेकडमी से तो आज हम पढ़िये चले संसकत में पढ़ते हैं प्रत्या भी ज्यानम प्रत्या भी ज्यानम का मतलब होता है पहचान ठीक न? ये कहानी पंच पात्रम से लिग गई है एक नाटक की तोर में दिया गया है ठीक है? सबसी पहले हम पढ़ेंगे इसका पाठ परचे तो लिखा है प्रसुस्तो अयम प्रसुस्तो अयम पाठा महा कवी भास प्रणितम पंच पात्रम इतिनाटकात संपाध संग्रहितो अस्ति अत्रनाटक कांसे दुरियोधन यंदिना राग्या विराठस गावा अपहता तेसाम उन्मोच नार्थम विराठ पुत्रह उत्तरह अस्य सार्थी रूपेन ब्रहन वाला वेसदारी अजुनस उपाभवी गत्व वन्तव ठीक ना? तो प्रस्तुतो पाठायम इनि इस प्रस्तुत पाठ में महा कभी भास्त वरा रचित पंच पात्रम नाटक से संपाधित करके लिया गया है फिर क्या लिखा है? दुरियोधन दिनाह राग्या बिराठस गावा दुरियोधन आतिक कौरव के राजा बिराठ की गाओं का प्रहन कर लिया गया था इसमें ठीक ना? तब तेशाम उन मोर चनार्थ राम बिड़ा बिराठ पुत्तरा अस्या सार्थी रुपेंड ब्रहना ला वेस्दारी अरजुनस उपाववी गत वन्तों तब राजा बिराट के पुत्र राजकुमार उत्तर ब्रहन लाला छंद भेश में अर्जुन को अपनी सार्थी बना कर कौर्वोस युद्ध करने के लिए जाता है भीश में तत पस्चाता है भीश में दिना है सह अर्जुन पुत्र अभिमन्यू युद्ध करता है युद्ध में क्या होता है देखिए युद्धे कौरवनानम पराजय अववत युद्ध में कौरवों की पराजय होती है असमीन छड़े राजबहमने सुचने संप्राप्ता व्याद बल्लभा इती भेसधारना भीमेन रणभूमों अवन्यू अबाद्ध असमीन इसी के मद राजा बिराट को समाचायर प्राप्त होता है कि बल्लब इनी की छेद में की भेसधारनी युद्ध भूमी अविमन्यू को पकड़ लिया गया है यहनी कोई भेस धरके आता है और बोलता है कि अभिमन्यू को पकड़ लिया गया है ग्रहीत अभिमन्यू अर्जुन भीमो ना प्रत्या भीजनाती अभिमन्यू को अर्जुन इद्भुमी से पकड़ लिया गया ऐसा सूचना मिलती है लेकिन जब पकड़े जाने पर अभिमन्यू भीम और अरजुन को नहीं पहचानता बलकि उनसे क्रोध से बाचित करता है ठीकिना और ब्रहन लता और अभिमन्यू को माराज बिराट के समझ प्रिश्दूत करते हैं और अभिमन्य क्या होता है क्रोधित होने के कारण उन्हें पडाम भी नहीं करता तभी वहां राज को मार उत्तर आते हैं और उनके द्वारा अरजुन भीम आदि पांड़ो को छदम भेस का रहिस ओदन घाटन की ये किया जाता है ठीकिना तो यहां प्यही लिया ख्या गया है कि देखे क्या होता है ग्रहीत अभिमन्यू अर्जुन भीमो प्रत्या भीना जनाती तेन सा उपा भयाम सह सरोशं वार्ता लाब करोती ता उभा अभिमन्यू राज भासायाम नैता तत्र उपसिता राज कुमारा उत्तरा उभयो रहिश्यम बोधियती अनेन छंद भेस धार पंड़ा पंडवा नाम अभिज्यानम भुवन्ति है ना फिर आंके देखिए तो इसमें मने बता दिया कि क्या था कि यह पंच्तत की कहानी है जिसे महाकभी भास ने रचित किया है यह नाटक का एक अंस है ठीक है इसमें क्या होता है अभिमन्यू और राज युद करता है एक इसके तरब से पंड़वो की तरब से और कारवो किसमें हार होती है हाना उस वदे में क्या प्रातांत होता है उसके बारे में इस पार्ट में प्रत्या भिज्यानम में बताया गया है प्रत्या भिज्यानम का मतलब होता है पहचान तो ठीक है चलिए हमां सुरू करते हैं लिखा गुआ है भटा हो जैन्तु महराजा भट का मतलब होता है यहाँ पे सैनिक से है तो सैनिक बोलता है महराज की जै हो जैन्तु महराजा महराज की जै हो सैनिक बोलता है राजा अपूर्वी यू ते हरसो ब्रूही के नसी बिसमिताह ऐसा बोलता है राजा कि तुम्हारी प्रसंता आज अपूर्व है जो पहली ना हुई थी तो बताओ किस कारण आश्चर चकित हो ऐसा राजा सैनिक से बोलता है भटा भटा इनी सैनिक अस्रदे प्री प्राप्तम सभाद्रो सभाद्रो ग्रहनम गता हो क्या बोलता है अभी सुसनी प्री समाचाय प्राप्त हुआ है अभी मैन्यू पकड़ा गया है ये मुझे भी स्वास नहीं होता तो राजा बोलता है क्या बोलता है राजा कथ मिदानी ग्रहिता किस प्रकार पकड़ लिया गया है कथ मिदानी ग्रहिता किस प्रकार पकड़ लिया गया है तो भटा सेनिक बोलता है रतमा साध निसंग संग बहु मात्यम मव तरीता है ना रत पर पहुँच कर बिना किसी हिचक के निसंग कोज भुजाओं से उतारा गया है प्रकट रूप में इधर से कुमार आ जाते है ठीक ना इने कुमार कुमार ऐसी अवाज आने लगती है ठीक है अब आंगे देखे क्या लिखा गया है केन राजा बोलते हैं केन राजा बोलते हैं केन ये क्या है तो अभी मन्यू भटा बोलता है क्या बोलता है सैनी कि किरत पर जो भी मन्निव हैं क्या कर रहे हैं उनको पकड़ा गया है और वो क्या कर रहे हैं अरे अब आंगे देखिए भो को ना खलवेशा योन भुजय भुजयक नियंत्रितो बाला दीके के नपी ना पीरता अश्मी इनकी अरे यह कौन है भो को ना खलवेशा अरे यह कौन है इन भुजयक नियंत्रितो बाला दीके नपी ना पीरता अश्मी जिसके दोरा एक ही हाथ से पकड़ा गया अत्यदिक बलसाली होने पर भी मैं कश्ट नहीं पा रहा हूँ ब्रहनलता ब्रहनलता बोलती है क्या बोलती है इत कुमारा यह कौन है कुमार है तो अब देखिए बिना सस्त्र के कौन आ रहा है इधर आओ अईवन्य यह दूसरा कौन पती फिर देखिए यहां पर क्या होता है ब्रहनलता बोलती है इधर से कुमार कुमार है न यह कुमार आते हैं अभिमन्य बोलते हैं अयो अयम परह का बिभायुत मावेष बिवाषितो हरा अरे मतलब अरे ये दूसरा कौन है जो पारवती के बेश धरन किये हुए भगमान शिव की तरह सुसोबित हो रहा है ठीक ना विभात्स मावित विवाशितो हरा ठीक है इननी जो पारवती की बेश को धरन के वह भगमांस्यू की तरह सुसोवित हो रहा है वह कौन है तो ब्रहनला बोलते है आर्या अभी भाशन कौतुहलम में महत वाचालम यतनेन मार्या यनी की क्या बोलती है और मुझे इससे बात करने की बहुत उत्सुकता हो रही है और इसे बोलने के लिए प्रेरित करें तब बललब काौन बलललब भीम सिन हरा इसे ही बललब कहा गया है अभी मन्यू नारमाम अभी मन्यू नारमाम ठीक है ना? तो क्या बोलती अभिमन्यू, अभिमन्यू का नाम ले रही हो, भीमसेन, क्रोधित हो जाता है, ठीक ना, रुस्त तवेव मया तमेर श्वम भीभा सयाया, वह क्या हो जाता है, रुष्ठ हो जाता है, ठीक ना, यह मुझसे क्रोधित है, तुम इसे ही बता दो, ब्रहन लता, अ अभिमन्यू बोलता है कथम कथम abhimanyu महारमाम भो किमत्र बिराट नगरे 6 वंसो भुवूता नीच्य अपिनमाभी अभिभाश्च्यते अथवा अहम सत्र वंसम गता अतेयो ति DDK यंते ऐसा बोलता है किस प्रकार कहां से मैं अभिमन्यू नाम वाला हूँ अरे यहां क्या यहां विराट नगर में छत्री कुल में जनम लेने वाले वीरों को नीच छोटे सेनिक लोग उसके नाम के द्वारा लेकर बुलाते हैं अधबा मैं सत्रूओं के अधीन हो गया हूँ इसलिए अमायत और पेच्छा किया जा रहा हूँ ऐसा कौन बोलता है अभिमन्यू बोलता है तो व्रहन नला बोलती है क्या बोलती है अभिमन्यू सुख मास्ते ते जन्नी फिरने की क्या है सुख मास्ते ते जन्नी अरे अभिमन्यू तुम्हारी माता सुखी और ठीक तो है ऐसा अभिमन्यू क क्या बोलता है कथम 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 जाननी नाम की भावान में पिता अथवा प्रित्याब्यम कथम मां पित्र वाकरदया इस्त्री गताम कथम प्रच्छती हना क्या बोल रहा है विमन्यू की क्या क्या माता का नाम क्या आप मेरे पिता या चाचा हैं कैसे मुझ पर पिता के समान बिशाय में पूछते हो ऐसी उस इस्तरी से बोलते हैं ठीक है तो फिर देखे क्या उत्तर मिलता है प्रहन लता अहिमन्यो सुखमास्ते ते जन्नी अहिमन्यो अपी कुसली देव की पुत्र केश्वा अहिमन्यो अपी कुसली देव की पुत्र कुसला इनिकी क्या अहिमन्यो अपी कुसली देव की पुत्र केश्वा श्री कुसल तो है ऐसा पूछती है ठीक है तो अहिमन्यो कथम कथम तत्र भवंती अपी नामना अथा किम अदर्ने श्रीक्रष्ण को भी नाम से और क्या और क्या दोनों आपस में एक दूसरे को देखती हैं ठीक है तो ब्रहनला तो बोलती है क्या बोलती है कथनम मिदानों सवाग मिवावं माहास्ते तो ब्रहनला बोलती है नाखलू किंचित वास्तों में ऐसा कुछ नहीं है तो अभिमन्नु ये बोलना चाहता था कि कैसे इस समय अपना सब उपेच्छा अनुभाव करने वाले समान के उपर हासा जा रहा है यहां बिश्मनों के दोरा तिर्स्कित हो चुका हूँ, तो मुझे यहां भी सम्मान प्राप्त नहीं हो रहा है, ठीक ना, इसलिए अब्रहन अला को बोल रहा है, कि क्या है, कि क्या है, सब लोग यहां कि मुझे भी नाम से लेकर पुलाते हैं, और स्री कृष्ण को भी सब सकता है, तो फिर कहते हैं ब्रहन अला बोलती है, कि ना खलू किंचित ऐसा, कुछ भी नहीं है, बास्तों में ऐसा, कुछ नहीं है, पार्थ, पार्थ, पितरु मुदस मातुल्यम जनार्धम, तरुनस क्रतस्च युक्तो युद्धो पराजया, पार्थ, अर्जुन, पिता क जनार्धान स्री कृष्ण, मामा वाला यूबक, अस्त्र बिद्या के संपन और युद्ध में निपड़ होकर भी पराजित होता है, क्या या उचित है, यहां अर्जुन अभी मन्यू का उपहास कर रहे हैं, यहां पर अर्जुन जो है, अभी मन्यू का उपहास कर रहे हैं, कि जिसको इतनी सिच्छा दी गई जिसके पास अतने सस्त्र हैं तो क्या वयुद में हार सकता है ऐसा बोला जाता है ठीक है फिर देखे आगे क्या होता है हम कहां पर थे पार थे हना अभी मन्यू अलम स्वाच्छंद प्रलापेन अस्माकम कुले आत्म सत्मम कर्तुम निच्च इतनी नम क्युम भविश्चयति है अन्या पर क्या होता है अब मन्यू बोलते हैं अरंगना लाग हना इन्हेकी फिर यहाँ पर पार्थ बता रहे हैं कि क्या होता है तो देखे अर्मगल प्रलाप बकवास को बस बकवास को अब मन्यू बोलते हैं कि बकवास बंद करो बस करो हमारे कुल में अपनी प्रसंसा अपने आप करना ठीक नहीं माना जाता युद्ध में भूमी रड़ भूमो हते सुसरान पश्च युद्ध भूमी में प्रहार किये गए बाणों को देखो और मेरे अलाबा दूसरा नाम नहीं होगा क्या बोलता है मनु कि मेरे अलावा दूसरा नाम नहीं होगा रडवुमी में देखो कि बाण किसको लगे हैं और किसने बाणों को हतास किया ऐसा भी मनु बोलता है तो ब्रहन अला बोलती है एव वाक्या सौर पिडाम सौर यड्याम की मर्थम तेन पदा तिना ग्रहिता हना रहना बलती है कि ऐसी वाड़ी वीरता की हसस्त्रम एव वाक्य सौंडी गड़म सौंडी अर्यम हना ऐसी वाड़ी वीरता की की मर्थम तेन पदा नहीं ग्रहिता तो फिर कैसे उस पैदल चलने बाले सैनिक के द्वारा पकड़ लिए गए ऐसा बोलती विरा नला अभी मैंने बोलते हैं असस्त्रम माम भीगीतं पित्रम अरजुन इस्मरन अहम कथम हन्याम अस्त्रेशु माद्रशा नाप्रहांती अता असस्त्रो अयम मावचित्वा ग्रहित वान कि बिना सस्त्र के मेरे पास आ गया था असस्त्रम माम भीगीता है ना मेरे पास बिना सस्त्र के आ गया था पित्रम अरजुन इस्मरन अहम कथम हन्याम मैंने अपने पिता अर्जुन को याद किया कि कैसे मारता है आगया था हुआ था तो पिता अर्जुन को याद करता हुआ मैं कैसे मारता बिना सस्त्र वाले पर मेरे जैसे प्रहार नहीं करते हैं कि जो बिना सस्त्र लिये हो तो मेरे जैसे जो बीर पूरूस होते हैं वो प्रहार नहीं करते हैं इसलिए कहा गया असस्त्रे सु मादरशा मैं उस पर प्रभार नहीं करता इसलिए बिना सस्त्र वाले से मुझे धोखा देकर पकड़ा गया बिना सस्त्र वाले से मुझे धोखा मिला ठीक है राजा तोयरता अहिमन्यू राजा क्या बोलते हैं अहिमन्यू को शीगर बुलाओ ऐसा बोलते हैं ब्रहनला इत इत कुमरा एसा महाराजा उप समर्पतु कुमारा ब्रहनला बोलती है कि इधर से कुमार इधर से यह महाराज हैं पास में पहुँचे कुमर यह महाराज हैं और कुमर जो होते हैं जो पास में पहुंच जाते हैं ठीक है ना तो अभिमन्यू बोलता है आह कस महराजा आह कस महराजा ओ किसके महराज आह कस महराजा ओ कैसे महराज तो राजा बोलता है एग रोही पुत्रा कथमना मामा विवाद यसी आत्म गता अहो उत्सिक्ता खावल्यम छत्री कुमारा अहमस्य दर्प प्रिसासनम करोमी और प्रकासम अथम केनरम ग्रहीत राजा बोलते हैं एहोरी पुत्रा इहोरी पुत्रा इनिकी आओ पुत्र पुत्र आओ पुत्र तुम मुझे प्रणाम क्यों नहीं कर रहे हो क्या बोल रहे हैं कि मुझे प्रणाम क्यों नहीं कर रहे हो कथमना ममा भिवादस्यामी आत्म गतम अहो उत्सिक्ता खलवयम छत्री कुमारा हना इसे बोल रहे हैं कि तुम मुझे प्रणाम क्यों नहीं कर रहे हो अपने मन में ओ निश्ची थी ये छत्री कुमार गर्व घमंड से युकत है मैं इस गर्व को इन घमंड को सांत करता हूँ प्रगट में इच्छा करके इसके द्वारा अच्छा किसके द्वारा पकड़ा गया ऐसा उसे लगता है ठीक है न अभी मन्यू को लग रहा है कि क्या है ये सामने वाला पर राजा बोलते हैं कि तुम मुझे पड़ाम क्यों नहीं कर रहे हो देखी प्रकासम इन को नसी पी ग्रहित भीम से इन क्या बोलते हैं महराजा मया महराज मेरे द्वारा बिना सस्त्र के ऐसा भी कहिए न महराज अभी मन्यू बोलता है कि असस्त्रेडे तित्त भी दिया ताम हना बिना सस्त्र के ऐसा भी कहिए न भीम सेन सान्तम पापम धनस्तुम दुरबलय सान्तम पापम धुनुस्तु दुरबलय एयो ग्रहाते मम्तु भुजय एयो प्रहाडम मम्तुम भुजय एयो प्रहाडम पाप सांथो अर्था तिस्वर पाप करने से बचाए धनुस्तो दुर्वलों के द्वारा ही ग्रहन किया जाता है मेरी तो दोनों भुजाए ही हतियार है ऐसा कुन बोलता है? भीमसेन बोलते हैं ठीके ना फिया में अन्नि बोलता है कि इतना मत बोलो क्या आप हमारे माध्यम या बीच वाले तात हैं जो उनके समान बचन बोल रहे हैं ऐसा कुन बोलता है? मन्नि बोलता है क्योंकि भीमसेन को वे पहचान नहीं पाया था ठीक है ना? तो अभी मन्नि बोलता है मातावत भो भो भवान मध्यम तात तात या सत्सदा सदसम वचम दावदाती यहीं कि तुम मेरे तात हो क्या मध्यम वाले जो ऐसी बात कर रहे हैं तो भीमसेन बोलता है क्या बोलता है? पुत्रह को अयम मधमो नाम पुत्रह को अयम मधमो नाम पुत्र यह मध्याम नाम वाला कौन है दीमसेन बोलते हैं ठीक है ना तो अभी मैंन्यू बोलते हैं फिर अभी मैंन्यू देखे बोलते हैं क्या बोलते हैं मैंन्यू कि योक्त्रा इक्त्वा जरासंधम कंट सिलाश्ठेन बहुना असाभ्यम कर्मम तत कृत्वा नीत कृष्णनों आउदत हर्ताम जिसने अपनी भुजाओं से जरासंध के गले को बांद कर जो स्रीकृष्ण के लिए आसाध्यकार था उसको साध्य बना दिया है अर्थात स्रीकृष्ण ने जरासंध को मारने की पृत्यग्या की हुई थी परन्त भीम ने उसे जरासंध की दें को बीच से ही चीर कर उसे मार दिया है अता स्रीकृष्ण का कार करके उन्होंने कृष्ण से उनकी जरासंध को मारने की पात्रता ले ली है ऐसा भी मन्यों बोलता है कि जो भीम सेन है वो बहुत ही बलसाली है उन्होंने श्री किष्ण ने ऐसा वचन लिया था कि मैं उसे मारूंगा लेकिन उन्होंने अपने भुजाओं से ही उसे मार डाला है ठीक है ऐसा फिर आगे देखिए राजा ना ते छडेन तुष्यामी रुष्यता भावता रमी कि मुक्ता नरा प्राधोहम कथम तिस्ट्यंती दित्वी इन्हें कि क्या बोल रहे हैं ये बोल रहे हैं कि यदी मैं क्रपा के योग हूँ तो बंदी जनों के योग पैर बांद कर उचित दंड देजिए मैं हाथों से पकड़ कर लाया गया हूँ मेरे मध्यम तात भीम मुझे हाथों से ही छुड़ा कर ले जाएंगे ऐसा बोलता है कि कहते हैं मैं क्या हूँ मैं पकड़ कर लाया गया हूँ हाथे से और जो मेरे तात हैं मेरे के जो भीम मेरे तात है वो मुझे हाथों से छुड़ा कर ले जाएंगे उसमें इतना साहस है ऐसा बोलते हैं कौन अभी मन्यू हाँ फिर देखिए अभी मन्यू बोल दिया उन्होंने ठीक है न अब इसके बाद उत्तर तात अभीवादन करता हूँ क्या बोलते हैं क्या उत्तर मिलता है कि तात अभीवादे उत्तर ये उत्तर का पुत्र था उत्तर तात अभीवादे राजा अविश्मान भाव पुत्रह पुजिता कृतक कर्मडो योध्या पुर्षा क्या कह रहे हैं कि दिरखाई हो पुत्र युद्ध भूमी में बीरता दिखाने वाले बीरों को सतकार कर दिया गया है तब उत्तर बोलता है क्या बोलता है पुज मस्ततासं क्रियताम पूजा है फिर राजा बोलते हैं पुत्र कर्षमा है हाना तो आप अब अधिक पूज की पूजा कीजिए आप अधिक पूज की जो अधिक पूज है उसकी पूजा कीजे राजा बोलता है पुत्र किसकी तो उत्तर बोलता है यहीं उपस्तित पूजनी धननजे अर्जुन की इसलिए कहा जाता है कि इत्र भवते धननजना है इत्र भवनते धननजना है तो राजा बोलते कथम धनों जयती अथम कीम उत्तर बोलता अथम कीम तो का लिखा है संसान नादूराय तूडी रच्छाय साय के नरपा भीश्मा दयो भगना वयम परिरच्छिता है अथम कीम संसान नादू संसान अहां दूआ नुरादराय तूडी रच्छाय साय के नरपा भीश्मा दयो भगना वयम दा परिरच्छिता है राजा एव मेतत ठीक है ना मतलब की इसकर्थ ये हुआ कि उत्तर ने नुवाद देता है क्या बोलता है उत्तर क करता है कि जिसने संसान भूमी में पहले से ही चिपाए है धनूस तरकस और अच्छे वाडों से लाकर भीश में आदी कुरू राजाओं को परास्त किया है हमारी रच्छा की है तो फिर राजा बोलते हैं क्या बोलते हैं आगे देखिए, एव मेतत ऐसा ऐसी वात है ऐसा कौन है तो उत्तर फिर उत्तर देता है कि व्यपनतिव भवाच्छोंक अंकम भवच्छांकम अवेव अस्ती धनुरधरा धनन जया धनुर्धरा धनन्जया आप अपनी संका को दूर करें यही है धनुर्धर धनन्जय अर्जुन ब्रहन नलता प्रे ब्रहन नला बोलती है अधहम अर्जुन ताहिर आयम भीम सेन आयम चा राजा युदिष्टरा जो मैं अर्जुन हुँ तो यह भीम सेन और यहां राजा उधिष्टिर है ऐसे ब्रहन नला बोलता है तो अभी मन्नु बोलते हैं मेरे पूज पितागर यहीं है अभी मन्नु क्योंकि अभी जानता नहीं था तो क्या बोलता है इत्र भवन्तो में पितरा तेन खलू मेरे पूज पितागड यहीं है निश्चित ही इसी लिए निश्चित ही तेन खलू मतलब निश्चित ही ना दूश्यंती मना चिपता हस्तस्च चिपनती इन्वाम दिश्टवाया गोग ग्रणम स्वंतम पितरो एन दर्शिता हा इती मेरे पूजम पितागड यहीं है निश्ची थी इसलिए मेरे द्वरा निंदा और आपेच किये जाने पर क्रोधित नहीं हो रहे थे और हसते हुए मेरा परिहास कर रहे थे भाग से जो अपरहन सुखांत ही रहा जिसने मुझे पिताओं से मिला दिया इस प्रकार क्रमसेवर प वह हो पृएं कि उनको उतार लिया गया है हाना तो यह उर्ट से जो अद्वयर वान्य को उतार लिया गया ओ कि उनकी प्राणों कि रच्चह हो और अपनों के ही बीच में हूँ और अपने पितागडों के अरजुन भीम सेन हना उत्तरा इस सब के बीच में हूँ ठीक है ना ऐस समझने तो ये कहानी थी महा कभी भास दोरा पन्स पात्र से जो नाटक था उसमें से उसका कुछ एक अंसभाग था जिसमें कौरवों और पांडवों के युद्ध का वर्णन किया गया है तो वहाँ पर किस प्रकार से अभिमन्य उबीर को किस प्रकार से बचाया जाता है और उसका परिचय कराया जात ठीटे धन्नवाद